Hello everyone, welcome to CTC by Rakhi Chaubey. आज हम लोग बात करते हैं Eklavya model residential school residential school के वैकेंसी की, जो मिनिस्ट्री ऑफ Tribal Affairs के द्वारा निकाली गई है। ये ये स्कूल जो है वो इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा रन होती है। बहुत सारे कैंडिडेट हैं, उनके मन में ये कन्फ्यूजन है कि कौन से लोग एप्लीकेबल, कौन से लोग एलिजिबल हैं या नहीं हैं अप्लाई करने के लिए। तो आप लोगों को पता हो कौन से लोग जो हैं वो फॉर्म भर सकते हैं, क्या Other state के कैंडिडेट जो हैं वो किसी Other state में फॉर्म फिल कर सकते हैं, या फिर जो इस स्टेट के हैं इस स्टेट में वैकेंसी नहीं आई है तो दूसरे स्टेट में एलिजिबल हैं क्या, दूसरे स्टेट के फॉर्म फिल कर सकते हैं, डोमिसाइल लागू है या नहीं है। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन है, क्वेरी है सबके मन में। तो चलिए वीडियो को देखते हैं, आपके सारे कंफ्यूजन क्लियर हो जाएंगे कि क्या आप अगर इस स्टेट के हैं तो किसी Other state में फॉर्म फिल कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं, या फिर आपके स्टेट में वैकेंसी नहीं आई है तो क्या आप Other state के Other state के लिए फॉर्म फिल करने के लिए एलिजिबल हैं या नहीं। तो ये चीज़ क्लियर है। अभी देखिए नोटिफिकेशन आई है, ये जो पोस्ट है वैकेंसी जो निकली है उसमें क्या है, टोटल इंडिया के अंदर सिर्फ सेवनटीन स्टेट में ये वैकेंसी निकाली गई है। तो सिर्फ सेवनटीन स्टेट्स के अंदर ही वैकेंसी है और सेवनटीन स्टेट के जो आ, मतलब जिस स्टेट के जो आ, हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। बट क्या Other state seventeen state के अलावा जो Other state हैं क्या वो लोग इस सेवनटीन स्टेट में जाके अप्लाई कर सकते हैं, या फिर मान लीजिए जो राजस्थान के हैं क्या वो यूपी के लिए एलिजिबल हैं, या फिर जो यूपी के कैंडिडेट हैं क्या वो राजस्थान के लिए एलिजिबल हैं। तो ये देखिए पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है एक, The recruitment of the teaching staff, principal and vice principal, PGT and TGT, ये चार पोस्ट है, इसी चार पोस्ट के लिए वैकेंसी आई है, principal, vice principal, PGT and TGT के लिए। For EMRS shall be state specific, ये जो है ना word shall be state specific, बिल्कुल कंफर्म है कि वो स्टेट स्पेसिफिक है, मतलब कंफर्म्ड ये है कि जो जिस स्टेट का है उसी स्टेट में फॉर्म भर सकते हैं। That is at as per the state where the schools are located, जहाँ पे वो स्कूल लोकेटेड है। मान लीजिए राजस्थान में कोई वैकेंसी आई है और अगर राजस्थान में वो स्कूल लोकेटेड है, क्योंकि ये स्कूल जो है वो सोसाइटियल एरिया में तो है नहीं, ये सिर्फ ट्राइबल्स लोगों के लिए है, जनजातीय वर्ग जहाँ रहते हैं उन लोगों के एरिया में ये स्कूल है और उन लोगों के बच्चों को ही पढ़ाना है आपको। Where the schools are located in accordance with the recruitment rules notified by NESTS MOTA and only eligible candidates having domicile certificate of the state can apply. ये जो है ना डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपके पास होना बिल्कुल ही ज़रूरी है।
तो ये बात कंफर्म है कि आप जिस स्टेट के हैं, अगर आपके स्टेट में वैकेंसी आई है तो आप सिर्फ उसी स्टेट में एलिजिबल हैं फॉर्म फिल करने के लिए, Other state में फॉर्म फिल नहीं कर सकते हैं। अब ये देखिए कि कौन से कौन से स्टेट में आ, आई है वैकेंसी, ये देख लीजिए। अगर आप इस स्टेट के हैं तो आप एलिजिबल हैं, नहीं तो आप एलिजिबल नहीं हैं। ये देखिए, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मणिपुर, मिजोरम, उड़ीसा, राजस्थान, सिक्किम, तेलंगाना, त्रिपुरा, उत्तराखंड। ये टोटल 16 स्टेट्स हैं। इन 16 स्टेट के लिए वैकेंसी निकली है। बाकी ये जो स्कूल है वो 17 स्टेट्स में है। हाँ, ये इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा रन होती है, 17 स्टेट के अंदर है, बट 16 स्टेट के लिए वैकेंसी निकली है। टोटल वैकेंसी जो है वो 3400 है। तो देख लीजिए, अगर आप एलिजिबल हैं, इन स्टेट्स के हैं, तो आप सिर्फ अपने ही स्टेट में फॉर्म फिल कर सकते हैं, क्योंकि अभी आपने फॉर्म फिल कर दिया और जब फॉर्म एप्लीकेशन चेक होगा या फिर उस टाइम नहीं भी चेक हुआ, आपने एग्ज़ाम दिया, ऑनलाइन एग्ज़ाम्स होंगे, उसके बाद सिलेक्शन हो गया और फिर डोमिसाइल आपके पास नहीं रहा काउंसलिंग के टाइम, तो आप रिजेक्ट कर दिए जाएंगे। इसलिए आप अपने ही स्टेट में फॉर्म फिल करें। ओके।